आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास टेंथ की एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन नंबर टू। इससे पहला जो क्वेश्चन है उसको हम डिस्कस कर चुके हैं, तो अगर आपने वो वीडियो अभी नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप उसको जा करके देख सकते हैं। तो क्वेश्चन है, in given figure find tan P minus cot R. ये जो फिगर दे रखा है इसमें हमें tan P minus cot R को फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम फिगर को देख लेते हैं। ये हमारे पास में एक राइट एंगल ट्राइंगल है, उसमें हमारी जो हाइपोटेनियस है वो 13 सेंटीमीटर है, तो ये हमारे पास में 13 सेंटीमीटर इसकी हाइपोटेनियस है, और जो हमारा पी क्यू है वो 12 सेंटीमीटर है। तो इसके बाद में हमें क्या निकालना है, tan P minus cot R. तो इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं। तो in right angle triangle P Q R, यदि हम right angle triangle P Q R में देखें तो हमारे पास में पी आर हमको पता है 13 सेंटीमीटर है और पी क्यू पता है 12 सेंटीमीटर है। तो सबसे पहले हमें आर क्यू फाइंड आउट करना है जिससे कि ट्राइंगल की तीनों साइड्स हमको मिल जाएं। तो ये राइट एंगल ट्राइंगल है तो इसमें हम पाइथागोरस थ्योरम का यूज़ कर सकते हैं। तो हमने पाइथागोरस थ्योरम का यूज़ कर लिया। तो वो होता है हाइपोटेनियस का square is equals to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। तो यहाँ पे हाइपोटेनियस हमारी क्या है, 13 है। तो हाइपोटेनियस को हम लिख सकते हैं पी आर, तो P R square is equals to P Q square plus Q R square. तो सबसे पहले हम पी आर और पी क्यू की वैल्यूज लगा देते हैं। तो पी क्यू की, पी आर की वैल्यू है 13 सेंटीमीटर, तो हमने 13 यूज़ कर लिया। पी क्यू की वैल्यू है 12 सेंटीमीटर, तो हमने 12 सेंटीमीटर यूज़ कर लिया। और क्यू आर की वैल्यू हमको फाइंड करनी है तो हमने उसको एज इट इज़ रख दिया। तो 13 का स्क्वायर होता है 169, तो 13 का स्क्वायर हमने 169 लिख दिया। 12 का स्क्वायर होता है 144, तो 12 का स्क्वायर हमने 144 भी लिख दिया और उसको हम लेफ्ट हैंड साइड में ले गए। तो ये प्लस में था तो उधर जा करके ये माइनस का हो गया, is equals to Q R का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे हमको क्यू आर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो जब हम 169 में से 144 को माइनस करेंगे तो हमारा आएगा वो 25। तो 25 is equals to Q R square, तो क्यू आर की वैल्यू आ जाएगी हमारी 5। तो क्यू आर की वैल्यू 5 सेंटीमीटर आ चुकी है, तो हम लिख देते हैं Q R is equals to 5 centimetre. अब स्टूडेंट्स हम अब फाइंड कर सकते हैं tan P minus cot R. तो सबसे पहले टेन पी फाइंड आउट कर लेते हैं। तो टेन पी क्या होगा हमारा, तो सबसे पहले मैंने आपको बताया है जब हम टेन या साइन निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं, पापा बीड़ी पियोगे, हाँ हाँ बेटा, इस फॉर्मूले का हम यूज़ करते आए हैं, या इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं आप, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा।
तो हमको जब साइन फाइंड आउट करना होता है तो परपेंडिकुलर बटे हाइपोटेनियस लगाते हैं। कॉस के लिए हम बेस अपॉन हाइपोटेनियस लगाते हैं और परपेंडिकुलर के लिए हम सॉरी टेन के लिए हम परपेंडिकुलर बटे बेस लगाते हैं। तो यहाँ पे हमें टेन पी फाइंड आउट करना है तो सबसे पहले एंगल देख लेते हैं, यानी ये एंगल है हमारा पी एंगल। तो टेन होता क्या है? टेन होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो हमारे लिए जब हम टेन पी की बात करेंगे तो परपेंडिकुलर क्या होगा? तो परपेंडिकुलर होगा क्यू आर। तो हमने क्यू आर लिख दिया और हमारे लिए बेस क्या होगा? पी क्यू। तो हमने बेस लिख दिया। तो इनकी वैल्यूज रख दी हमें। तो क्यू आर की वैल्यू कितनी है? फाइव सेंटीमीटर है और पी क्यू की वैल्यू कितनी है? ट्वेल्व सेंटीमीटर है। तो हमारा टेन पी आ चुका है। अब हमें फाइंड करना है कॉट आर। तो कॉट आर फाइंड आउट करने के लिए हम कॉट आर लगा देंगे। अब हमारा एंगल कौन सा है? हमारा एंगल है आर, यानी ये एंगल है। तो हमारा वो क्या हो जाएगा? कॉट क्या हो जाएगा? Q R upon P Q. तो Q R upon P Q. तो क्यू आर और पी क्यू की दोनों वैल्यूज लगा देते हैं। तो क्यू आर की वैल्यू है फाइव सेंटीमीटर और पी क्यू की वैल्यू है ट्वेल्व सेंटीमीटर। अब हमारी दोनों वैल्यूज आ चुकी हैं तो अब हम क्या कर सकते हैं? टेन पी की वैल्यू में से कॉट आर की वैल्यू को सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो जब टेन पी में से कॉट आर जाएगा, दोनों की वैल्यूज कितनी आई हैं? Five upon twelve and five upon twelve. तो फाइव अपॉन ट्वेल्व में से फाइव अपॉन ट्वेल्व जो हमने सब्ट्रैक्ट किया तो ये आ गया हमारा ज़ीरो। तो ये हमारा यहाँ आंसर हो जाएगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल CBSE ज्ञान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक कर दीजिए। तो thank you for watching this video. धन्यवाद।